Azamgarh national airport मामले में जमीन को लेकर के हो रहे ग्रामीणों के आंदोलन में अब कांग्रेस पार्टी ने भी आंदोलन छेड़ दिया है। आज कांग्रेस पार्टी का हल्ला बोल कार्यक्रम देखने को मिला और एक 5 सूत्रीय ज्ञापन जिलाधिकारी के माध्यम से कांग्रेसियों ने राज्यपाल को सौंपा है। विस्तार से उस खबर में जानेंगे कि आखिर आज का दिन कांग्रेसियों ने manduri airport मामले में जमीन को लेकर चल रहे ग्रामीणों के धरना प्रदर्शन को लेकर के क्या क्या किया है। खबर में आखिरी तक बने रहिए। जिला कांग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष मनोज कुमार सिंह के नेतृत्व में कांग्रेसियों ने manduri airport के विस्तारीकरण से किसानों के समक्ष उत्पन्न समस्याओं पर जिला कांग्रेस कार्यालय से जुलूस निकाला। नारेबाजी करते हुए कलेक्ट्रेट पहुंचे और महामहिम राज्यपाल उत्तर प्रदेश को संबोधित 5 सूत्रीय ज्ञापन जिलाधिकारी के माध्यम से प्रेषित कर मांग किया कि अधिग्रहण के पूर्व किसानों से वार्ता कर पूर्ण सहमति अवश्य लिया जाए। हवाई अड्डे से सटे दक्षिण पूर्व तरफ खाली 7 किलोमीटर लंबी 3 किलोमीटर चौड़ी जमीन पर निर्माण कराया जाए। बसी बसाई सघन बस्ती में निवास करने वाले गरीब किसानों को न उजाड़ा जाए। 13 अक्टूबर 2022 की आधी रात को किसानों के साथ हुई बर्बरता की न्यायिक जांच कराई जाए। 13 अक्टूबर 2022 की आधी रात को किसानों पर बर्बर लाठीचार्ज कराने के दोषी अधिकारियों कर्मचारियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए। किसानों को उनके जमीन का उचित मुआवजा दिया जाए। इस मौके पर उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सचिव मनोज कुमार गौतम उपस्थित रहे। जिला उपाध्यक्ष मनोज कुमार सिंह ने कहा कि जिस तरह आधी रात को सर्वे के नाम पर किसानों को प्रताड़ित किया गया, उससे किसान भयाक्रांत हैं। सरकार किसानों को विस्थापित करने की पूर्व अनियंत्रण स्थापित करे। यदि सरकार किसानों की सभी उचित मांगें नहीं मानेगी तो कांग्रेस पार्टी बड़े आंदोलन के लिए बाध्य होगी। कांग्रेस प्रवक्ता ओंकार पांडे ने कहा कि केंद्र और प्रदेश की बीजेपी सरकार जब से सत्ता में आई है, किसानों के साथ सौतेला व्यवहार कर उनका उत्पीड़न कर रही है। हवाई अड्डे से सटे दक्षिण 7 किलोमीटर लंबी 3 किलोमीटर चौड़ी खाली जमीन पर हवाई अड्डे का निर्माण किया जाए। बसी बसाई घनी बस्ती के गरीब किसानों को ना उजाड़ा जाए और उनकी सभी उचित मांगों को पूरा किया जाए, अन्यथा कांग्रेस पार्टी किसानों के समर्थन में आंदोलन को और तेज करेगी। तो वहीं जिला महासचिव अजित कुमार राय ने कहा कि शासन प्रशासन द्वारा किसानों से की जा रही बर्बरता किसी भी हाल में बर्दाश्त नहीं की जाएगी। शांतिपूर्वक विरोध कर रहे किसानों पर लाठीचार्ज कराने के दोषियों पर सख्त कार्रवाई की जाए। कांग्रेस पार्टी हमेशा किसानों के साथ खड़ी रहेगी। इस मौके पर बिलाल अहमद, चंद्रपाल यादव, राम प्रताप यादव, ओंकार पांडे, अजीत राय, राजबली राम, जगदम्बिका चतुर्वेदी, शीला भारती, राणा खातून, ज्ञानमती मौर्य, रविशंकर पांडेय, अंशुमाली राय, मुस्तकीम अहमद, इश्तियाक अहमद, प्रमोद यादव, सुधाकर पाठक, जितेंद्र कुमार, सैयद अहमद, मोहम्मद फैज, सलमा सितारा, फूलबदन चौरसिया, अमित कुमार श्रीवास्तव, हकीमुद्दीन, शंभू शास्त्री, धनराज यादव, सैयद अहमद, राजू केवट, रामनारायण यादव आदि लोग उपस्थित रहे। मीडिया से बातचीत करते हुए कांग्रेसी नेता ने क्या कुछ कहा, आपको सुनवाते हैं।
आज हम मंदुरी में जो एयरपोर्ट के लिए दो फेज में ज़मीनें <clears throat> अधिग्रहित हो रही हैं, उसके संबंध में ज्ञापन सौंपने आए थे। पहले फेज में 360 एकड़, दूसरे फेज में 360 एकड़। ये जो किसानों की ज़मीन जा रही है, उसमें कई छोटे किसान हैं जिनके 2 बिस्वा 4 बिस्वा ऐसे ज़मीनें हैं और लोगों के आवास हैं, और उनके लिए बड़ी गंभीर समस्या हो जाएगी क्योंकि उसी से उनकी रोजी रोटी चलती है और कई लोगों के आवास हैं जो वहाँ से विस्थापित हो जाएंगे। यह एक गंभीर समस्या, 4000 से ज़्यादा तो वहाँ आवास हैं और कई लोग जो वहाँ से विस्थापित हो जाएंगे।
32,000।
और हमारे ख्याल से ये है कि कांग्रेस पार्टी विकास की विरोधी तो है नहीं, लेकिन विकास के नाम पर उत्पीड़न या विनाश, इसका तो हम खुलकर विरोध करेंगे, क्योंकि विस्थापन कोई समस्या का हल नहीं। जैसे टिहरी में हुआ, टिहरी बांध बनाया गया तो पहले विस्थापितों के लिए स्थापित करने का एक कार्य योजना तैयार की गई, इसके बाद जो है वहाँ सारे कार्यक्रम शुरू हुए। और यहाँ तो दक्षिण पूर्व में बता रहे हैं 3 से 5 या 7 किलोमीटर तक ज़मीनें खाली हैं, पर्याप्त मात्रा में ज़मीनें हैं, उस तरफ बढ़ा दें ये, कम से कम लोगों के रिहायशी मकान जिससे उनकी यादें जुड़ी हुई हैं, रोजी रोटी जुड़े हुए हैं, छोटे छोटे किसान हैं, उनका कम से कम भला तो हो जाएगा। इस संबंध में हम ये ज्ञापन सौंपने के लिए आए थे।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।